अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my show. नाजरीन, ज़िंदगी के इस सफ़र में कई मोड़ आते हैं और इस सफ़र में हम बहुत से लोगों से मिलते हैं। अक्सर लोगों को हम भूल जाते हैं, मगर चंद लोगों को जो कि बहुत गैर मामूली शख्सियत होती है जिनकी, उनको हमेशा याद रखते हैं। उनकी शख्सियत हमेशा हमारे जहन में रोशन रहती है। एक ऐसी ही शख्सियत हमारी आज की मेहमान है। उनको मैं जब भी मिली हमेशा हंसते मुस्कुराते पाया, अपने फ़न में यकता। She is an enchantress of our music industry. Ladies and gentlemen, let's meet and talk to fantastic and fabulous Fariha Pervez. अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप उरूज?
कैसी हैं आप? सबसे पहले तो ये बताएं, हंसते रहना और दूसरों को हंसाना, ये फ़न कहाँ से सीखा?
उरूज, मेरा ख्याल है कि ये it's in my nature because मेरी जो मदर हैं वो बहुत जॉली है और वो बड़ी अब्रप्ट है।
hmm हम्म
मतलब उनसे आप किसी भी वक्त, बहुत मुश्किल के वक्त में भी जब मैंने उनको देखा हमेशा बचपन से, तो मैंने उनको एकदम से हर तरह की मुश्किल पे वो हावी हो गई, उसको पकड़ लिया।
हम्म सही।
बहुत मुश्किल के वक्त में कोई रो रहा है तो हंसा देती हैं।
हम्म
I think I got it from my parents.
Hmm सही।
Father भी माशाल्लाह ऐसे हैं। और एक बहुत बड़ी मेजर वजह ये है कि मेरा अंदर बड़ा साफ़ है सबके लिए।
अच्छा Fariha, we have to take you back to your childhood, बचपने की तरफ कुछ लेके जाएंगे और पूरी जो आपकी लाइफ है उसकी हमने सैर करनी है।
हम्म हम्म <laughs> अच्छा, okay.
<laughs> Because uh, uh, it's about knowing you, it's about uh, um, knowing that how you have gone through.
hmm
बचपन के बारे में जब सोचती हैं तो क्या बहुत क्लियरली याद है बचपन के हवाले से?
हम्म उरूज, मेरा बचपन को इतना मज़ेदार बचपन नहीं था
हम्म
because मैं एक बच्चा होता है जो बहुत ही शरारती होता है, एक बच्चा होता है जो आप अक्सर आपने देखे होंगे ऐसे बच्चे बैठे हुए कि एक बिल्कुल ही जाके सोबर बैठ जाते हैं किसी के घर में।
हम्म सही। हाँ।
आप उसकी उस एज में उससे वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होते कि यार ये बच्चा है, ये बड़ों की तरह क्यों बिहेव कर रहा है।
हम्म सही। हाँ।
तो I was a very mature kid और I was only daughter.
हम्म
दो भाई हैं, एक छोटा है एक बड़ा है मुझसे।
या दो भाई बिल्कुल।
दोनों बहुत शाय थे और मेरा ख्याल है कि कभी कभी उनकी शाइनेस को ख़त्म करने के लिए मैं ये सोचती होती थी कि यार मैं कॉन्फिडेंट हूँ, ये लोग कॉन्फिडेंट क्यों नहीं है, ये शाय क्यों होते हैं।
हम्म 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 हम्म
सो वो बचपन से एक तो मेरा जो मेरी ट्रेनिंग है वो ऐसी हुई because माँ ने कहा कि अच्छा अब कहीं जा रहे हैं, अब आप लोगों की आवाज़ नहीं आनी चाहिए।
हम्म हम्म
और थोड़ा सेंसिबल भी होना पड़ता है। मेरा ख्याल है कि that was in there in my brain, in my mind somewhere के it has to be very cultured.
Hmm. Hmm. So you were the sensible one in your house, and I think everyone was, लेकिन आपने uh, वो maturity.
सम, हाँ, वो संभालना पड़, पड़ा मुझे क्योंकि भाइयों का घर के अंदर इतना रोल नहीं होता।
अच्छा फरीहा, they say uh, to get something in this life you have to lose a lot. Fariha Pervez ने अपनी ज़िंदगी में ये फेम, इज़्ज़त, शोहरत हासिल करने के लिए क्या खो दिया?
um, उरूज, पता नहीं हमेशा से इस सवाल का मुझे जवाब बड़ा सोचना पड़ता है और बहुत सोचने के बाद भी मेरे जहन में कुछ नहीं आता।
हम्म हम्म
बड़ी अजीब सी बात है कि आप आपकी ज़िंदगी में क्या वाक़यात हुए, क्या बुरा हुआ, ऐसा क्या था, था जो आपको नहीं मिल सका।
सही। हम्म
जब आप, मैं समझती हूँ कि स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते हैं, जब आप सीढ़ी एक एक स्टेप करके चढ़ते हैं और जब आप नीचे से ऊपर जा रहे होते हैं तो सफ़र हमेशा बहुत खूबसूरत होता है।
हम्म सही।
I think I haven't lost anything, anything.
Hmm. Brilliant. That's a great achievement that you haven't lost anything to gain.
Seriously, it is, it is.
Uh, वही बात है कि uh, हम बहुत सा कुछ चाहते हैं ज़िंदगी में, लेकिन उसको हासिल करने के लिए शायद हम शॉर्टकट्स भी ढूंढ रहे होते हैं।
Hmm
अच्छा, क्या चीज़ फरीहा परवेज़ को मुकम्मल करती है?
hmm ऑफ कोर्स रिसेंटली जो ज़हन में uh, बात ज़्यादा अहम महसूस हुई, आपको ज़िंदगी में जो चीज़ नहीं मिलती आपको उसकी ख्वाहिश होती है
हम्म
और उसकी उस ख्वाहिश के हुसूल के लिए आप कुछ भी करना चाहते हैं और आप एक दिन ऐसा कुछ कर जाते हैं जो जहां आपको ये महसूस हो रहा था कि जो मेरे पास नहीं था अब वो मुझे मिल गया है।
हम्म सही।
सो, इस तरह के स्टेप्स मैंने ज़िंदगी में लिए जिसमें मुझे जहाँ मुझे करियर की ज़रूरत है वहाँ मुझे करियर चाहिए।
हम्म सही।
मैं एक बड़ी अपने आप को टिपिकल इसलिए नहीं कहूँगी क्योंकि मैं एक मासेस की तरह की घर में घुसी हुई औरत नहीं हूँ।
हम्म
मैं टिपिकल हाउसवाइफ भी नहीं हूँ, मगर अगर मुझे जब हाउसवाइफ का रोल अदा करना पड़ता है तो मैं बड़ी खुशी से करती हूँ।
हम्म
और मुझे बच्चे भी बहुत अच्छे लगते हैं, मुझे एक फैमिली भी रेज़ करने की बेतहाशा ख्वाहिश है।
हम्म
um, और मैं ऑफ कोर्स अल्लाह के नेमतें जितनी भी हैं, अल्लाह ताला अगर मुझे शोहरत से ऐसे ही नवाजेंगे और मैं अच्छा नाम करती रहूँगी तो इंशाअल्लाह I would love to do that everything, जैसे सिंपली एक लाइफ को होना चाहिए।
कोई ऐसा लम्हा जिसने आपको मुकम्मल कर दिया हो?
Urooj, I think अभी वो लम्हा नहीं आया, बिकॉज़ uh, मैं समझती हूँ कि एक औरत मुकम्मल तब होती है जब उसकी जब उसकी औलाद होती है।
I agree with you.
Um, जब उसके अब ये अब ये बड़ी मज़े की बात है, ज़िंदगी इसी का नाम है कि अभी हम दोनों डिस्कस कर रहे हैं और इस वक्त हम इसको दस पहलुओं से देखेंगे, मगर वो चीज़ शायद जब हो जाती है, क्योंकि बहुत से ऐसे लोगों के सामने जिनकी औलादें हैं और उनसे मैं ये बात करती हूँ तो उनको ये महसूस है यार क्या बकवास करी है, मतलब इतना माशाल्लाह काम है, दुनिया में नाम है, मशहूर है, इसको वो टिपिकल लाइफ में ज़रूर घुसना है।
Hmm. Hmm. Hmm.
आई थिंक अभी फ़िलहाल इंसान इतना नाशुक्रा है इस वक्त ऐसे लग रहा है कि शायद वो लम्हा इंशाअल्लाह होगा, अगर अल्लाह का हुक्म होगा इंशाअल्लाह।
कभी कभी मैं I blame my self कि why did I do that at that point in time. मैं क्यों दूसरों की सुनती रही और क्यों वो नहीं कर सकी जो मैं चाहती थी, क्योंकि दूसरों की सुनने के बाद भी at the end of the day आप बहुत बुरे बन जाते हो।
हम्म हाँ,
Do you blame yourself?
um, हाँ, और मैं बड़ी खुश हो रही होती हूँ। मेरी ब्लेम करने का तरीका थोड़ा सा मुख्तलिफ है कि मैं ये समझती हूँ जब मैं किसी को ब्लेम कर रही होती हूँ तो मैं अपने आप को इतना I put myself so down कि मैं ये सोचती हूँ कि यार मैं तो उसको ब्लेम कर रही थी, हालांकि वो मैं अपने ही आप को ब्लेम एक तरह से कर रही होती हूँ।
Hmm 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 बिल्कुल बिल्कुल ऐसा है।
पहले से ही आप अपने, पता नहीं ये औरत होने की वजह से ऐसा होता है या शायद कुछ इंसान ऐसे होते हैं, क्योंकि अब तो ज़ाहिर है इतने अरसे के बाद आपको चीज़ें पता भी चल जाती हैं।
हम्म हाँ,
इतनी कोई मासूम तो दुनिया होती नहीं है, इंसान नहीं होता।
हम्म हम्म हम्म
इंसान को अल्लाह ताला ने अशरफ़ुल मखलूक़ात बनाए, पता नहीं क्या क्या भरा है हमारे अंदर, अभी कितनी चीज़ें एक्सप्लोर ही ना हुई हों शायद।
सही। अच्छा, कभी ऐसा होता है आपके साथ that somebody is lying to you और deceiving you and you know it, और आप कहते हैं अच्छा चलो खेलो?
नहीं, never.
हम्म
And I can never जज a man or a woman or anybody कि ये मेरे से झूठ बोल रहा है,
हम्म हम्म
because I think I am not looking at them from that point of view.
हम्म
सोच ही कभी नहीं आई कि कई दफ़ा मजाक में भी।
If I ask you कि अपनी शख्सियत को एक रंग में डिफाइन करें, कौन सा रंग होगा वो?
हम्म I think it will be black and white.
Okay, हाँ,
दो रंग हो गए मगर वो ज़ाहिर है मिक्स एंड मैच।
सही। अच्छा, हम फरीहा परवेज़ को देखते हैं, हंसती भी है, मुस्कुराती भी है, कभी कभी उसकी आंखों में थोड़ी सी नमी भी आ जाती है, you know, part of life.
Hmm I know.
Because we artist we are very sensitive, right?
Right.
So if I ask you कि फरीहा परवेज़ वो दिल से कैसी है?
If anybody takes me wrong,
हाँ।
मुझे अच्छा नहीं लगता।
हम्म।
उसके लिए मैं डांट भी खा सकती हूँ, उसके लिए मैं मार भी खा सकती हूँ, but I want to clarify.
हम्म। सही।
एक चीज़ मेरा कसूर नहीं था, पड़ेगा।
हम्म। मेरे लिए इतनी इम्पोर्टेंट ही नहीं कि मैं उसको क्लियर करूँ।
हाँ बिल्कुल, क्यों, मगर वो मेरे अंदर एक जहन में मेरी चीज़ें रहती हैं। वो मेरे वालिद से हो जाए, मेरी वालदा को कभी हो जा, होता है, ज़ाहिर है हो जाता है कि आप कभी गुजरते गुजरते छोटी सी बात कर दें और अम्मा माइंड कर जाए और अम्मा सिर्फ कमरे में ही चली जाए उठ के,
हम्म। सही। सही।
वही चीज़ मेरे लिए बड़ी हो जाती है।
बहुत बढ़िया है। हम्म।
और ये एहसास मेरा ख्याल है एज और फेजेस, ज़िंदगी के फेजेस के साथ आते हैं। जब आप बहुत ही छोटे होते हैं या यंग होते हैं या टीनेज होते हैं, तब आपको ये चीज़ें एहसास में नहीं आ रही होती।
सही। कोई ऐसा फैक्ट, कोई ऐसी हकीकत आपकी ज़िंदगी की जो आपको नापसंद हो?
um, बहुत सारी होंगी I am sure जो मुझे नापसंद हो। आई थिंक चीज़ें मैं कमिट कर लेती हूँ ऐसी uh, जो बाद में मैं निभा ना पाऊँ।
हम्म।
Not from my works point of view, काम के लिए I am very religious, thank God.
हम्म। Fariha, when you have to pamper yourself, जब अपने नाज नखरे और you know अदाएं खुद उठानी होती हैं तो क्या करते हो?
मुझे अपने आप को पैम्पर करने के लिए कोई बहुत मेजर एफर्ट नहीं करनी पड़ती, क्योंकि हर जगह पे जहाँ भी मैं अपने आप के बारे में सोचना शुरू करती हूँ वहाँ पे बहुत सारी दीवारें आके खड़ी हो जाती हैं, वहाँ पे बहुत सारे मसाइल आना शुरू हो जाते हैं कि अगर ये करूँगी तो ये होगा, अगर ये होगा तो उससे ये हो जाएगा, इस कदम उठाने से ये फ़र्क पड़ जाएगा, रेपुटेशन पे फ़र्क नहीं आना चाहिए, um, किसी के मुंह में कोई गलत बात मेरे बारे में नहीं आनी चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
और मैं एक नोन फिगर होने के बावजूद भी आ, ऐसा बिहेव करना चाहती हूँ जैसे मुझे कोई जानता ही नहीं है।
हम्म। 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 अच्छा।
<laughs> बड़ी फिलॉसफी हो गई है।
नहीं, I think I think it's it's really good. अक्सर औक़ात आप जैसे लोगों की दोस्तियाँ ऐसे लोगों से ज़्यादा होती हैं जो आपको नहीं जानते। Is it true?
हाँ, क्योंकि शायद आ, मैं आ, एक ऐसी पर्सनालिटी हूँ जिस जिसके बज़ाहिर देखने में जिसकी कोई प्रॉब्लम नज़र ही नहीं आती।
अच्छा फिर ये इस ज़िंदगी में हमारे बहुत से दोस्त होते हैं जो हमारी खुशियों में हमेशा हमारे साथ होते हैं, मगर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो खुशियों में हों या ना हों, हमारे दुख में, हमारे हार्ड टाइम्स में हमेशा हमारे साथ रहते हैं।
हम्म।
आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा शख्स, कोई ऐसा दोस्त कौन?
हाँ, बिल्कुल एक ऐसा शख्स है and he is a great friend.
Uh, मैं समझती हूँ कि उसके होने से uh, मुझे ये एहसास होता है कि मेरी हर प्रॉब्लम का हल उसके पास होगा।
हम्म। हम्म।
Um, और मेरे हिसाब से होगा, बिकॉज़ दुनिया इतनी तरक्की कर गई है। मैं अगर किसी से कोई मशवरा लेती हूँ और कोई इंसान पिछले ज़माने की अप्रोच के साथ मुझे मशवरा दे रहा है तो दैट्स रॉन्ग ऑल्सो।
um, क्या चीज़ आपको अ, डरा देती है? What scares you in your life?
Um, मेरी फ्यूचर का एक खौफ है, फ्यूचरिस्टिक जो अप्रोच होती है इंसान की, मेरी है, क्योंकि I am very realistic.
हम्म। हम्म। हम्म।
मुझे ज़िंदगी के बारे में सोचना भी इतना ही अच्छा लगता है जितना उससे भी शायद थोड़ा सा ज़्यादा अब मैं मौत के बारे में भी सोचती हूँ।
हम्म।
The biggest reality of our lives that we are going to die, we have to die.
hmm. हम्म।
तो इतनी उम्मीदें, मैंने मैं ऐसे इंसानों से भी मिली हूँ जिन्होंने ज़िंदगी से इतनी उम्मीदें और इतनी खुशियाँ हासिल की हैं, um, और उनको लगता है कि ज़िंदगी इतनी परफेक्ट है और इतनी अच्छी होती है कि इसको तो हमेशा होना चाहिए, ये मौत क्यों आ गई बीच में?
हम्म। सही। हम्म।
सो, उन लोगों से भी मुझे खौफ आता है।
जब आप किसी चीज़ के बारे में सोचते हो या जिससे डर लगता है तो उसके लिए कुछ प्रिपरेशन भी होती है। What what do you prepare for future and for that? मतलब किस
I try to live a very simple life, very simple life.
hmm हम्म।
माशाल्लाह मैंने इस फील्ड ने, इस करियर ने, आज मैं जहाँ भी हूँ, इसने मुझे ऐसी जगह पे पहुँचाया है कि वो वो खैर मेरी आ, मेरी इनहेरिटेड एक अच्छी बात थी कि मैं हमेशा अपना पैसा और अपनी चीज़ें जमा करती रही।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
और वो जमा करने का एक मेजर रीज़न यही था कि जब मैं बूढ़ी हो जाऊंगी, अगर अल्लाह ने मुझे ज़िंदगी दी और मैं इस तरह से पहुंची एक ऐसी जगह पे जहाँ मेरे मेरी हेल्प करने कोई भी खड़ा नहीं होगा, तो उस जगह उस वक्त के लिए मेरे पास सिक्योरिटी होनी चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म। सही। सही।
Should be secured enough to deal with that period.
hmm. If I ask you to define yourself, being a woman, बहैसियत औरत अपने आप को डिस्क्राइब कीजिए, कैसे डिस्क्राइब करेंगी?
यार आई थिंक उरूज, मैं I am a good package by the way, I think, because
हम्म। हम्म। क्या अपनी अपनी क्या समझ आती है आपको आपको आप क्या समझ पाए हो अपने हवाले से, अपनी ज़ात के हवाले से? What do you understand?
I am very simple.
Hmm.
I I feel that I am Very easy to understand हो जाता है ना कि आप दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू से, फिर आप दोबारा एक दफ़ा मैं अपने आप को दूसरों के पॉइंट ऑफ व्यू से सोच रही हूँ कि दूसरा मेरी तरफ कैसे देख रहा है।
हम्म। खुली किताब।
ऑफ कोर्स बिकॉज आप अपना अपना कैमरा आप कभी भी नहीं होते। मैं हूँ, मैं पर्सनालिटी भी ऐसी नहीं हूँ।
I think you should start giving time to yourself. It's very important. They say that if you want to love the world, uh, you need to love your own self.
<laughs>
ये बहुत ज़रूरी है।
ऑफ कोर्स अपना आप आप ज़िंदगी गुजार रहे हैं, आपको दुनिया में भेजा गया है, आपने अपनी ज़िंदगी को कैसे गुजारना है, मुझे अपने कदम कदम का क्या इल्म है, मुझे पता है।
हम्म।
अब मैं ये कर रही हूँ तो इससे क्या होगा, इससे क्या होना चाहिए।
कई दफ़ा ऐसा होता है कि हम कुछ ऐसे लम्हात आते हैं जब डिसीजंस ले सकते हैं मगर नहीं लेते। कभी ऐसा हुआ कि when you had you should have taken that decision और आपने नहीं लिया एंड आप अब सोचती हूँ कि काश ये डिसीजन मैं उस वक्त ले लेती।
हम्म। आ, नहीं, I am a very you know bad decision maker.
हम्म।
Decision होता ही नहीं। सबसे पहली बात तो ये है कि आप वक्त क्या देखेंगे, आपसे डिसीजन होता ही नहीं है, तो कहानी ख़त्म हो गई।
हम्म। तो आप दूसरों के दूसरों के बने हुए डिसीजंस पे आप चलती हैं, मतलब आपकी ज़िंदगी?
नहीं, जब सर पे पड़ जाती है then now I have to go for it, then I go for it.
hmm. hmm. Okay.
जब भी ज़िंदगी के मामलात आ रहे हैं, इसमें काम और इसमें वो चीज़ें बिल्कुल शामिल नहीं है।
हम्म, सही, ज़िंदगी के बारे में ही बात।
ज़िंदगी की बात जहाँ वाकई वहाँ पे आपको डिसीजन मेकिंग ही नहीं है, तो वो सवाल का जवाज़ ही पैदा नहीं होता।
हम्म। सही। Have you been able to understand man?
समझ आना बड़ा बड़ा आसान सी बात है। अगर तुम नहीं समझना चाहोगी और अगर तुम एक ही ज़िंदगी के या एक या दो या एक्सपीरियंसेस से तंग आ गई हो और सोच रही हो कि अब क्या होगा और अब ये ये तो आपको कूद के देखना पड़ेगा।
हम्म।
दरिया में जब तक आप छलांग नहीं लगाएंगे, बाहर से हमेशा लहरें बड़ी खूबसूरत लगेंगी, दूर से आपको सब कुछ प्यारा लगता है, मगर दिस इज़ ऑब्वियस, एक इंसान आपको अपना सब कुछ अच्छे से अच्छा दिखाता है और उसके बाद जब आप साथ रहना शुरू करते हैं तो आपको दिस इज़ ऑब्वियस, उसकी दस चीज़ें जो आपको नज़र नहीं आ रही थी वो अब आपको नज़र आने लग गई हैं और अब आप उसके लिए वो अनमोल चीज़ नहीं रह गए जो आप थे कभी।
हम्म। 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 सही। हम्म।
वेरी ऑब्वियस। आई थिंक ये हमारी सारे मासेस और हर जगह पे इस तरह का एक क्रिएट हो रहा है, ये कहानी होती है हर घर में, हर ज़िंदगी में।
हम्म। हम्म। सही। One habit you want to change about yourself, कोई ऐसी बात जो आप अपनी पर्सनालिटी से निकालना चाहती हैं और आप समझती हैं कि अगर वो निकल गई तो आप बहुत बेहतर हो जाएंगी।
मेरे दो पहलू हैं ज़िंदगी के, एक मैं सिंपल हूँ, एक मैं बिल्कुल ही मासेस की ख़ातून हूँ और एक मैं करियर वुमन हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
तो जब मैं दो चीज़ों में से निकल ही नहीं पाती तो मुझे मैं उसमें बड़ी सख्त फ़ाइट करती हूँ और वो मुझे अब ज़िंदगी के इस मोड़ पे आके बहुत ज़्यादा करनी पड़ रही है, क्योंकि एक जगह पे मैं अपने करियर को के साथ हूँ खड़ी हुई कि और सब चलता रहता है, मगर इसको क्यों इग्नोर या अवॉइड किया जाए।
सही। हाँ। हम्म। सही।
और एक जगह पे मुझे पुश किया जा रहा है कि that life is basically a right life.
कहते हैं कहीं ज़मीन नहीं मिलती, कहीं आसमान नहीं मिलता। अभी तक ज़िंदगी में बहुत कुछ हासिल करने के बावजूद क्या समझती हैं किस चीज़ की कमी है?
हम्म उरूज किसी चीज़ की कमी नहीं है।
अच्छा, ज़िंदगी में बहुत से रिश्ते होते हैं, मगर कुछ रिश्ते बहुत अहम होते हैं, बहुत ही दिल के करीब होते हैं, और जो बहुत ही दिल के करीब होते हैं उनसे कई दफ़ा हम बहुत कुछ ऐसा कह नहीं पाते जो हमें कह देना चाहिए। Are you an expressive person? Are you?
नहीं, I am not.
No.
नहीं, इवन टू my parents, मुझे अम्मा को ये एहसास दिलाना है कि आपको जब भी डाल रही हूँ और मैं I love you and I really really feeling कि आप बहुत ही कोई, but I can't I can't tell her this, I can't express myself, मेरी ये प्रॉब्लम है।
तो आप हम्म hmm कुछ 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 ऐसा, ज़ाहिर अब तो माँ सामने नहीं है लेकिन देखेंगे टीवी, तो हम चाहेंगे कि इस प्रोग्राम के थ्रू उनसे कुछ कहें जिनसे आज तक आप वो नहीं कह पाई जो आपके दिल में है।
उरूज, मेरी ज़िंदगी में ऐसा कोई वक्त आया ही नहीं है जब मुझे उनको मैं कुछ ना कह सकी हूँ। मैं उनको सब कुछ कह चुकी हूँ। उन्होंने मेरी हर बात को आ, बड़े तरीक़े से एक्सेप्ट किया है हमेशा मेरे पेरेंट्स ने, और आ, मैं उनको इसी बात पे literally I really salute them, क्योंकि पेरेंट्स का ये सोच लेना कि ये बड़ा अल्लाह पे अल्लाह पे तवक्कल वाली बात है कि आप ये सोच लें कि आपकी औलाद इस वक्त जो करने जा रही है वो उसके लिए डेंजरस भी हो सकता है, कुछ भी किसी भी पहलू से आप ये बात करें और वो आपको अलाउ करें और वो आपके साथ खड़े हों।
हम्म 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 हम्म
सो, अब मैं ये समझती हूँ कि मेरे पास कुछ भी ऐसा नहीं है जो जो कभी पूरा ना हुआ हो।
कुछ हम्म
उन्होंने सब कुछ दिया मुझे हमेशा, और मेरे से आ, मुझे शुक्र है अल्लाह का कि कोई किसी किस्म की कोई भी कमी नहीं लगती ज़िंदगी में।
Anything you want to say to the women of our country?
um, यार मेरा ये ख़्याल है कि क्या करियर बेस्ड औरतें, क्या शो बिज़नेस, क्या डॉक्टर्स, क्या कहाँ औरत कम पड़ती है, मुझे आज तक इस बात का एहसास नहीं हुआ, क्योंकि औरत अपने मर्द के लिए, अपने घर के लिए हर तरह से साबित कदम होती है और हमेशा चाहती है कि उसका मोस्टली ये चाहती है आ, कि उसका घर और उसकी ज़िंदगी और उसके बच्चे जो उससे रिलेटेड दुनिया है वो खुश रहे। औरत जो है वो इज़्ज़त के काबिल है और इसके बारे में इस्लाम में भी बहुत सी बातें अब हम सब ने सुनी है। मैं समझती हूँ कि हमें उन चीज़ों पे अमल करना चाहिए।
I think it's a great message from you. बहुत अच्छी बात कही। Thank you so much Fariha, it was lovely talking to you. बहुत अच्छा लगा।
Thank you so much Urooj.
So once again it was lovely talking to you.
Great,
So to you viewers, I just want to say बहुत अच्छी बात इन्होंने की कि अपनी uh, जो आपके घरों में ख़वातीन हैं, औरतें हैं, उनकी रिस्पेक्ट कीजिए। मगर औरतों से मैं ये कहना चाहूँगी कि uh, हम वाकई इज़्ज़त के काबिल तो हैं, लेकिन हमें अपने आप को भी uh, ऐसा बनाना है, ऐसा किरदार अपना हम लोगों ने बनाना है कि हर शख्स हमारी इज़्ज़त करे। हमें कह के नहीं बल्कि अपने अमल से अपनी इज़्ज़त करवानी है।
it's very true.
I'll see you next time. Till then, you take care and respect all the women. Thank you. Allah Hafiz.
जब भी कभी पापा मुझे जो जोर से झूला झुलाते हैं माँ,
Wow.
उनसे मैं ये कहता नहीं, पर मैं सहम जाता हूँ माँ।
Wow.
तुमको मैं बतलाता नहीं, पर अंधेरे से डरता हूँ मैं माँ।
Wow.
मैं कभी बतलाता नहीं, तेरी परवाह करता हूँ मैं माँ।
Wow.